यह शॉब है साहिम के लिए हमारा शॉब्स रेका वो शॉब्स के लिए यहां पे रिविजिट करने आए है पहले यह शॉब्स देखा था शॉब्स स्रुक्षर रेक। वो काफी मतलब खराब था लेकिन ओनर जो है वो सारी चीजे करने को लिए ready है जियाँ केुट ले बिया के लिए ईखिस के बरे इस जा एक बीचे में एक अपने डेन सिस्टम हुआँ जो उपट अप्रियदочки बिया ऊपने गिए लीज़ने ं जिस वैसी आफने टोस वासिट हो उप Galloni के लाइन कर रस्ता है वहां से राइट मारेंगे तो में अब यह सामने उप्रोजिट में पूरा कर लिगे और यह अपहर कमर्शल चौक है और यह इन्डिपेंडन स्टर्चरेशं के लिए यहां पे अप्रशक फेंडन साइट यहां पेर पारश्टिकलत है ही सेकेंड अपनी शॉप लगती है और पार्किंग स्पेस अवेलेबल है कोई इशू नहीं है यहाँ पे पार्किंग स्पेस के लिए कोई इशू नहीं है यहाँ पे और यहाँ भी अंदर कमर्शल शॉप है यहाँ पे पार्किंग यहाँ पे कर सकते हैं इसली कोई इशू नह कि नाइट ऑपरेशन के लिए भी कोई इसु नहीं आएगा और रोड से सिर्फ 10-12 फिट सी यह अंदर है यहां पर इसली हमारे स्टोर के पास बाइगा सकती है वैन विजिबिलिटी भी यहां से अवेलेबल है इसकी जो हाइट है सेंटर में हाइट जो है वह 13 फीट है और फ् सब्सक्राइब करते हैं और उपर आईजिम का कोटलादी दालते हैं तो भी 10-1 minimum हाइट हमको इसली मिल जएगी को उपर जो है यह अंदर कोटलादी करके देंगे यहां हमारा बाइक पार्किन हो सकता है जैने सिस्टम भी है जैने सिस्टम ओनर करके देंगे कोटलादी चें प्लास्टरिंग करके और यहां पर पूरा प्लास्टरिंग रिमूफ करके अच्छे से पूरा प्लास्टरिंग रिमूफ करласт warmer टे कि यह वह ब्रेकडाउन करके पूरा देडैंगे और यहाँ पर यह जो है back door है यह shop जो है 640 carpet की है 120 carpet का यह square area है और यह यहाँ से लेके यहाँ तक जो है 17.4 है और वहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो 34 का area है तो total 520 carpet यह होता है square में और rectangle में और फिर यह अलग से एक rectangle बनता है छोटा जो हलका सी curve है तो यह total जो है 120 carpet बनता है total 640 carpet होता है यह back door है यहाँ से और यह जो condition है पूरा plastering वो chill के यह breakdown करके proper नया करके देंगे यह उनका जो कोटा है यह अच्छा नया ही है वो बोल रहे है लेकिन यहाँ पर drainage बना देंगे और यह जो यहाँ पर जो कोटा जितना भी damaged कोटा है यहाँ पर यह सारे कोटे को वो change करके देंगे नीचे drainage system proper अपना करके देंगे wall का जितना भी plaster है proper remove करके सब करके देंगे और उपर तो ये जो actual में जो ये shade है जो हमको दीख नहीं रहा है ये shade है ये shade के बदला वो पूरा eye beam का loft दाल के proper way में हमको देंगे इसके back side की visibility चेक कर लेते हैं ये जो window है ये window से आगे ही ये जो cracks दिख रहा है वहाँ से लेके ये पूरा आगे तक अपना shop है ये area जो है यहाँ से यहाँ तक का जो हमने बताया था थोड़ा एक्स्टेंड होता है square rectangle shape में ये 120 carpet है और यहाँ से लेके फ्रेंट टक के वो 520 carpet है तो यहाँ पे जो है हमारे back side हम ventilation नहीं दे पाएंगे क्योंकि हमारे back side डूसरा गाला है हम front से fresh air ले सकते हैं और यहाँ कहीं भी exhaust लगा सकते हैं यहाँ अल्रेडी उनका चिमनी चलता था वहाँ पे उनका वो भट्टी कुछ चलता था तो यहाँ पे जो है यह चिमनी लगा हुआ था यह wall पे हम कहीं भी exhaust लगा सकते हैं कोई issue नहीं है यह जो shade का structure है यह proper way में उनके पास height है वो कोटा लादी हमको डाल के देंगे हम अगर उनसे deal कर लेते हैं तो और deal नहीं भी होती है तो उनको internal quota और अंदर का पूरा plastering करना ही है और यहाँ यह wall पे हम कहीं भी लिकाल सकते हैं कोई issue नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जो residential है वो area दूर है यहाँ पे जो है यह पूरा open space type area है यहाँ पे यह building बन पड़ी हुई है open space area है और यहाँ पे जो है यह बाजू में अगर हम वहाँ छोड़ते हैं तो यहाँ किसी को disturbance नहीं होता है already वहाँ पे भट्ती चलती थी वहाँ पे और यह जो है यहाँ पे यह structure है independent जो हमने आगे देखा commercial चल रहे हैं तो यहाँ अगर हम exhaust fan छोड़ते हैं इंजीनियर के pointer मना के हमको ओनर को देना पड़ेगा तो ओनर पे हमको सारे pointer clear out करके देगा क्योंके ओनर इस रेड़ी टू पूरा वो change करने change करके देने के लिए ready है लॉफ दाल के पोटा करके और plastering पूरा वर्क करके यह जो है यह बट्टी चलती थी यहाँ पे जिसका वो चिमनी लगा हुआ है भार तो almost exhaust pen यह वाल पे लगा पाएंगे यह वाल से fresh air ले पाएंगे right side में हमारे shop है यह वाल पे हम कुछ नहीं कर सकते हैं और back side में हमारे shop है वो वाल पे तो front से हम fresh air जो लेंगे वो यहाँ से और यहाँ से जो है हम भार transfer कर सकते हैं और यह पूरा वो remove कर देंगे एक चाहिए तो भार से हम उनको बोलके urinal भार डोर रखके urinal बना सकते हैं उसका कोई इसू नहीं है वाटर यहाँ पे आता है 2000 लेटर डेली मिलेगा एक से चार बजे के बीच में पानी आता है वाटर सोस का भी इसू नहीं है documentation के लिए भी हमने पूछ लिया है उनके बास document क्लियर है और three face apply भी वो करके देंगे three face meter भी करके देंगे